सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam kaur recipes में। तो हमारी आज की रेसिपी है सिर्फ तीन चीज़ों से स्ट्रौबरी कुल्फ़ी। दोस्तों मैं गारंटी लेती हूँ आपने ऐसी स्ट्रौबरी कुल्फ़ी पहले कभी नहीं बनाई होगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इतनी टेस्टी बनेगी ना, आप इसे दोबारा ज़रूर बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए एक पतीले में मैंने दो ग्लास दूध ले लिया है। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध का यूज़ किया है। सबसे पहले हम दूध को एक बार उबाल लेंगे। जैसे ही दूध में बॉईल आ जाएगा फिर हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और उसके बाद जैसे ही उसके ऊपर मलाई आएगी फिर उसे दूध में मिक्स करेंगे, फिर थोड़ी सी मलाई आएगी फिर दूध में मिक्स करेंगे। ओवरऑल हमें यहाँ पर धीमी आंच पर दूध को 20 से 25 मिनट तक कुक करना है। इससे क्या होगा, हमारा जो दूध है वो गाढ़ा हो जाएगा। आप इस तरह से मलाई को जब दूध में मिलाएंगे ना तो एक रबड़ीदार फ्लेवर आएगा, जैसा कुल्फियों में मिलता है ना, मार्केट से हम खरीद के लाते हैं तो एकदम रबड़ीदार फ्लेवर होता है। आज बिल्कुल वैसी ही कुल्फ़ी हम बनाएंगे। तो आप इसे करते वक्त किचन का कोई दूसरा काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे 20 से 25 मिनट तक हम कुक करेंगे। इतनी देर में जो हमारे दूध की क्वांटिटी है ना वो आधी हो जाएगी। अब जैसे ही आप देखें कि हमारा जो दूध है उसमें काफ़ी सारी मलाई आ चुकी है, गाढ़ा हो चुका है, तो अब आप यहाँ पर गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे ठंडा होने दें रूम टेम्परेचर पे। तो अब ये ठंडा हो चुका है दोस्तों, मैं आपको दिखाती हूँ। ठंडा होने के बाद थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। यही चीज़, ये देखिए, यही मलाई वाला फ्लेवर हमें चाहिए था जो कि इसमें आ चुका है। अच्छी तरह से दूध को ठंडा कर लीजिएगा। अब हम दूध को साइड में रख लेते हैं। अब दूसरी ओर मैंने यहाँ पर एक मिक्सर जार में एक कप स्ट्रॉबेरीज डाली हैं। स्ट्रॉबेरीज आप चाहें तो थोड़ी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी और उसके बाद इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सी कर लेंगे एकदम स्मूथ से।
तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को अभी लाइक कर दें और चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर ऑन करें।
अब यहाँ पर हमने इसे पीस लिया था, तो अब हमें इसे छानना है। दोस्तों जब हम स्ट्रॉबेरीज़ को पीसते हैं तो उसके अंदर जो छोटे-छोटे बीज होते हैं ना वो आते हैं। हमें आइसक्रीम बिल्कुल स्मूथ चाहिए, इसलिए आप इसे छलनी से ज़रूर छान लीजिएगा ताकि आइसक्रीम में कोई भी बीज ना आए। तो यहाँ पे हमने एक स्ट्रॉबेरी का सिरप के जैसा बनाकर रेडी कर लिया। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह का ये हमने यहाँ पर बीज को बिल्कुल अच्छी तरह से छान लिया है। दोस्तों यहाँ पे मैंने सिरप क्यों बनाया है, वैसे मैं चाहती तो डायरेक्टली स्ट्रॉबेरी और चीनी को दूध के साथ पीस सकती थी, पर उससे क्या होता, हमने जो इतनी मेहनत की है ना दूध के ऊपर मलाई लाने में, वो पूरी वेस्ट हो जाती। जब भी हम कुल्फ़ी खाते हैं तो हमें वो कुल्फ़ी वाला फ्लेवर है ना, जो रबड़ी वाला आता है, वो अच्छा लगता है। इसीलिए इस फ्लेवर को, ये जो मलाई हमने इकट्ठी की है, इस फ्लेवर को बनाए रखने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया है, स्ट्रॉबेरी को अलग पीसा है और उसके बाद उस मिक्सचर को हम इसमें मिला देंगे। ये देखिए, अब यहाँ पे जो हमने स्ट्रॉबेरी का सिरप बनाया था वो अब हम यहाँ पर मिला देते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, हमने जो मलाई बनाई है ना वो टूटेगी नहीं। आप चाहें तो मिक्सी में भी इसे सीधा दूध को ब्लेंड कर सकते हैं, बट उससे ऐसा मज़ेदार फ्लेवर आपको नहीं मिलेगा। ये देखिए मैं अच्छी तरह से इसे मिक्स कर रही हूँ। चम्मच से मिलाने से ऐसा नहीं होगा कि सारी मलाई ख़राब नहीं होगी, जैसी हमने मलाई सेट की थी बिल्कुल वैसी ही रहेगी। तो आप इस तरह से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगती है, हद से ज़्यादा टेस्टी बनती है ये बिल्कुल। तो अब उसके बाद जब हमने इसे इस तरह से सेट कर लिया है, अब हम इसमें डालेंगे मोल्ड्स में। आपके पास कुल्फ़ी मोल्ड हो तो आप इसे कुल्फ़ी मोल्ड में जमा लें, या तो कोई प्लास्टिक का कंटेनर हो उसमें जमा लें, जैसे भी आपको पसंद आए। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना क्रीमी, कितना मलाईदार लग रहा है। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा फॉइल पेपर लगाकर स्टिक से इसे सेट कर लेंगे। आठ घंटे हम इसे फ्रीज़र में रखेंगे दोस्तों। आठ से नौ घंटे हो चुके हैं। ये देखिए अच्छी तरह से जम चुकी है। मैंने इसे मटके में भी सेट किया है। मुझे इस तरह मटके में खाने में बड़ा मज़ा आता है। अब दोस्तों जो हमने मटके में सेट की है उसे तो हम सीधा चम्मच से खाएंगे। अब हम कुल्फ़ी को डीमोल्ड करते हैं तो सबसे पहले ये फॉइल हटा देते हैं। उसके बाद हम दोनों हाथों से इस तरह से इसे थोड़ा सा रब कर लेंगे। हाथों की गर्मी से ये अपने मोल्ड को छोड़ने लगती हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैंने पानी ले लिया है, पानी में से हल्का सा डिप करेंगे, बस ये हमारी कुल्फ़ी डीमोल्ड हो जाएगी। और मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, मैंने स्टार्टिंग में भी दिखाया था, फिर से दिखाती हूँ। इतना क्रीमी बन के तैयार होगा, इतना रिच लगेगा कि बस खाते ही आपको मज़ा आ जाएगा। ये देखिए, और आज की रेसिपी में मैंने बहुत ही बेसिक चीज़ें यूज़ की हैं। दूध तो घर में हमेशा होता ही है, चीनी भी होती है, स्ट्रॉबेरी लानी है बस, क्योंकि स्ट्रॉबेरी फ्लेवर बनाना है। तो आप इस आइसक्रीम को ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको मेरी ये वाली रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर से लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और पसंद आई है ना तो सभी के साथ शेयर करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आप सबके कमेंट्स का वेट कर रही हूँ। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।